हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel phataphat English के इस क्लास में। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के, जो कि Chapter 1 के होंगे। दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो आपके एग्जामिनेशन में 100% आएंगे और मैंने सारे इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड क्वेश्चन को दोस्तों एक एकत्रित किया है और इसे आप दोस्तों समझने का प्रयास कीजिएगा और इसे अपनी कॉपी में नोट करिएगा और इसे पढ़कर जाइएगा, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों और सारे पढ़ने वाले बच्चों के लिए यह वीडियो दोस्तों एक रामबाण वीडियो साबित होगा और इस वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट हमने कवर किए हैं। दोस्तों इसके अलावा हमने Chapter नंबर, Chapter नंबर जो छः यानी आपका पी ब्लॉक का तत्व है, पी ब्लॉक के तत्व में भी दोस्तों हमने कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट का डिस्कशन किया है और कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को उठाए हैं जिनसे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जिनसे आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आने की 100% पॉसिबिलिटी है। दोस्तों आपको पी ब्लॉक के तत्व में वही वही क्वेश्चन पढ़कर जाना है जो हमने सेलेक्ट किए हैं और पक्का आपके एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो सारे पढ़ने वाले बच्चे इस वीडियो को आराम से सुनेंगे और समझने का प्रयास करेंगे और ये ऑब्जेक्टिव जरूर पेपर में पढ़कर जाएंगे। दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है बट काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, फ्रैंकेल दोष के कारण आयनिक ठोसों का घनत्व। दोस्तों इसमें आपको चार ऑप्शन आएंगे तो एक ऑप्शन होगा परिवर्तित नहीं होता है, तो इसका सटीक आंसर होगा दोस्तों परिवर्तित नहीं होता है। क्वेश्चन संख्या दो पर आ जाइए। लिखा है सीजियम क्लोराइड में प्रत्येक क्लोराइड कितने सी, ए, कितने सी एस से संकुलित है, तो ये आठ होगा दोस्तों इसका आंसर, ठीक है, नोट करते जाइएगा। फ्रैंकेल दोष प्रदर्शित नहीं करता, तो दोस्तों फ्रैंकेल दोष प्रदर्शित नहीं करता के बी आर, इसमें चार ऑप्शन होगा तो इसमें आपको के बी आर ऑप्शन पर टिक करना है। अगला है N A C L crystal में समान दूरी पर स्थित विरोधी आवेश वाले आयनों की संख्या होती है, तो इसमें इसका आंसर होगा छः। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक, तो विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक हो जाएगा दोस्तों ग्रेफाइट, ठीक है, इस चीज को आप नोट कर लीजिएगा। अगला है N A C L crystal में किस प्रकार का बिंदु दोष पाया जाता है, तो N A C L crystal में दोस्तों साटकी दोष पाया जाता है, ठीक है। अगला है हीरा है एक, तो दोस्तों हीरा है एक सहसंयोजक ठोस। अगला है फ्लूराइड संरचना में सी ए टू प्लस आयनों की समन्वय संख्या, तो ये आठ होती है दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न है किस यौगिक में आठ अनुपात आठ समन्वय अंक पाया जाता है, तो ये दोस्तों है caesium chloride C S C L. अगला है काय केंद्रित घनी जालक की संख्या होती है, तो ये आठ होती है दोस्तों, ठीक है। अगला यूनिट सेल का घनत्व, तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, Z M upon A cube into N. अगला है दोस्तों, अगला अगले सवाल को देखिएगा। अगला लिखा है दोस्तों सीजियम क्लोराइड के क्रिस्टल की अंतरा आयनिक दूरी होगी, तो दोस्तों ये होगी आपकी हो जाएगी under root three A upon two, इसका सटीक आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला है दोस्तों, अंतः केंद्रित घनी यूनिट सेल में परमाणु की संख्या होती है, तो इसका सटीक आंसर हो जाएगा दोस्तों दो, ठीक है। ब्रेक समीकरण काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ब्रेक समीकरण होता है एल लेमडा बराबर टू डी साइन थीटा, ठीक है। अगला सवाल है N A C L crystal की इकाई कोशिका में उपस्थित एन ए परमाणु की संख्या, काफी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा फोर, ठीक है। अगला है F E C O N I लौह चुंबकीय पदार्थ है। दोस्तों इन प्रश्नों को बता देता हूँ, ये ऑब्जेक्टिव में ये M C Q multiple choice में भी आ सकते हैं, और साथ ही साथ ये क्वेश्चंस दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको एक वाक्य में के रूप में भी देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। अगला फ्रैंकल दोष का सही उदाहरण, तो AgCl, इसमें चार ऑप्शन होंगे तो आपको AgCl पर टिक करना है। अगला शुष्क बर्फ है, तो शुष्क बर्फ है दोस्तों आणविक क्रिस्टल, ठीक है। NaCl क्रिस्टल की संरचना कैसी होती है दोस्तों, NaCl क्रिस्टल की संरचना घनी होती है। अगला KCl क्रिस्टल में किस प्रकार का जालक पाया जाता है, तो इसमें दोस्तों जालक पाया जाता है फलक केंद्रित घनी, ठीक है। समचतुष्फलक समिति के लिए त्रिज्या अनुपात की सीमा तो इसकी होती है दोस्तों 0.225, ठीक है। इस चीज को आप नोट कर लीजिएगा। अगला है दोस्तों, अगला एक वाक्य में उत्तर, तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। लिखा है धात्विक क्रिस्टल के दो उदाहरण, तो धात्विक क्रिस्टल के दो उदाहरण हो जाएगा दोस्तों कॉपर और निकिल, ठीक है। अगला है धात, अगला है सहसंयोजी क्रिस्टल के दो उदाहरण, हीरा और ग्रेफाइट, ठीक है। अगला ऐसे यौगिक जिनमें फ्रैंकल और साटकी दोनों दोष पाए जाते हैं दोस्तों, वो सिल्वर ब्रोमाइड होता है, ठीक है। यस आई सी किस प्रकार का ठोस है, तो यस आई सी सहसंयोजी ठोस है दोस्तों। फिर से ब्रेक समीकरण का सवाल आया, एल, एल लेमडा बराबर टू डी साइन थीटा। त्रिज्या अनुपात का सूत्र धन आयन की संख्या बटे ऋण आयन की संख्या बराबर होता है त्रिज्या अनुपात। अगला है एफ केंद्र क्रिस्टल में किसकी उपस्थिति के कारण रंग उत्पन्न होता है, तो ये इलेक्ट्रॉन के कारण होता है दोस्तों, ठीक है। कुल कितने प्रकार के क्रिस्टल तंत्र पाए जाते हैं, सात प्रकार के क्रिस्टल तंत्र पाए जाते हैं दोस्तों। अगला सवाल है सर्वप्रथम कणाद ने परमाणु की अवधारणा को दी, यानी प्रश्न आता है परमाणु की अवधारणा सर्वप्रथम किसने दी, तो इसका सटीक आंसर हो जाएगा दोस्तों कणाद, ठीक है। किसी क्रिस्टल में उपस्थित धन आयन और ऋण आयन की त्रिज्याओं के अनुपात त्रिज्या अनुपात कहलाता है दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल है कुल चौदह प्रकार की विभिन्न एकक सेल होती है जिन्हें केब्रिस चालक कहते हैं। अगला है धात्विक ठोसों में चालकता मुक्त इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति के कारण होती है, इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति के कारण होती है। बिंदु दोष आयनिक क्रिस्टलों में पाया जाता है, ठीक है। बहुत बढ़िया दोस्तों, इस चीज को आप नोट करिएगा, ठीक है। ये सही जोड़ी है तो इस सही जोड़ी को आप गौर से देख लीजिएगा। फ्रेंकेल दोष किसमें पाया जाता है, साटकी दोष कहाँ पाया जाता है, ठीक है। अंतः केंद्रीय घनी जालक षटकोणी क्रिस्टल ग्रेफाइट की होती है। अंतः केंद्रीय घनी जालक दोस्तों ये आपका ये फ्रेंकेल दोष बेसिकली साटकी दोष और फ्रेंकेल दोष, इनको आप सही जोड़ी के रूप में मिला लीजिएगा। यानी सीएल में क्रिस्टली दोष पाया जाता है, कांच में अक्रिस्टली, कांच अक्रिस्टली ठोस होता है, ठीक है। चलिए अब पी ब्लॉक के तत्वों की तरफ चलते हैं। पी ब्लॉक के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पी ब्लॉक के हैं। पहला है रेडान की खोज किसने की, तो रेडान की खोज बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको देख के जाइएगा, ठीक है। अगला सवाल है डीकन विधि द्वारा क्लोरीन के औद्योगिक निर्माण का सचित्र वर्णन कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न आता है दोस्तों, इसको भी देखिएगा।
क्लोरीन गैस फूलों अन्य वनस्पतियों के रंग को उड़ा देती है क्यों? ये सवाल भी अक्सर पेपर में पूछा जाता है। अगला है दोस्तों, उत्कृष्ट गैसें क्या होती हैं? तो उत्कृष्ट गैसें आपको पढ़कर जाना है, जिन्हें अक्रिय गैस कहते हैं, और इनके अष्टक कंप्लीट होते हैं, इनके इनके बातम कोष में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। साथ ही साथ एक प्रश्न आता है दोस्तों, उत्कृष्ट गैसों की खोज। तो उत्कृष्ट गैसों की खोज की थी रैले और रैमजे ने, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आप नोट करिएगा। अगला, अमोनिया निर्माण के हैबर विधि का चित्र बनाकर विस्तार से समझाइए। Very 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 important question है, नोट कर लीजिए, एग्जाम में आएगा। अगला है ओजोन के भौतिक गुण लिखे, बहुत अच्छा प्रश्न ये भी है, ये भी आता है। अगला सधूम नाइट्रिक अम्ल किसे कहते हैं, इस पर आप स्टार बना सकते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है। सधूम नाइट्रिक अम्ल किसे कहते हैं, ये भी आता है। ओस्टवाल्ड विधि द्वारा नाइट्रिक अम्ल बनाने की विधि का सचित्र वर्णन कीजिए। तो दोस्तों ओस्टवाल्ड की ये विधि आती है, इसे भी आप नोट करिए। अगला है प्रयोगशाला में फास्फीन गैस बनाने की विधि का सचित्र वर्णन कीजिए, बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, ये भी पेपर में आता है। अगला शीश कक्ष विधि द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल के औद्योगिक निर्माण विधि का सत्यापन कीजिए, बहुत अच्छा प्रश्न आता है। अगला डीकन विधि से, डीकन विधि से क्लोरीन बनाने की विधि का सचित्र वर्णन कीजिए, ये भी क्वेश्चन आता है दोस्तों। अब चलिए दो पार्ट के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। विलयन चैप्टर का ये भी आता है। आदर्श विलयन तथा अनादर्श विलयन में अंतर स्पष्ट कीजिए, बहुत बार ये सवाल आया है दोस्तों। परासरण और विसरण में अंतर बताइए, काफी बार ये सवाल आया, इसको भी नोट करिएगा। अगला है दोस्तों परासरण दाब क्या है, बर्कले हार्टले विधि का वर्णन कीजिए। परासरण दाब मापने की बर्कले हार्टले विधि का वर्णन कीजिए। तो इस प्रश्न को भी आप नोट करिएगा, बहुत ज़्यादा अच्छा प्रश्न है, एग्जाम के अंदर बार बार आ रहा है दोस्तों। इन प्रश्नों को पढ़कर जाइएगा, कम से कम दोस्तों आपके पंद्रह नंबर ऑलरेडी फिक्स हो जाएंगे। अगला है बांट हाफ गुणांक क्या है, तो बांट हाफ गुणांक के बारे में आपको लिखना है। बांट हाफ गुणांक से लेकर दोस्तों क्वेश्चन प्रश्न आते हैं, ठीक है। बांट हाफ गुणांक से लेकर दोस्तों क्वेश्चन आते हैं, इन चीज़ को नोट कर लीजिएगा। तो दोस्तों हमने एक पार्ट के सारे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव पी ब्लॉक के तत्वों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करा दिए। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, काफ़ी मेहनत की जा रही है आपके लिए, इस मेहनत को आप समझिए, इसकी कद्र कीजिए। और अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो, और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में फिर इस नए शानदार कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए दोस्तों take care, good bye, thank you. ठीक है, इन क्वेश्चंस को अच्छे से देख कर जाइए, कल आपके एग्जामिनेशन में आ रही है question. Thank you, best of luck to all of you.